नमस्कार, कक्षा दस एक्सरसाइज सात पॉइंट एक प्रश्न चार हम करने जा रहे हैं। जाँच कीजिए कि क्या बिंदु पाँच कोमा माइनस दो, छः कोमा चार और सात कोमा माइनस दो एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो बच्चों देखिए, यदि ये एक समद्विबाहु, समद्विबाहु होता है जिसमें सम द्वि, द्वि यानी दो, जिसकी दो भुजाएँ बराबर हों, ठीक है। यदि यह एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष होंगे, इसका मतलब कोई दो भुजाओं की लंबाई आपस में बराबर होगी, है ना। तो हम क्या करेंगे, क्या ये बिंदु, एक बिंदु यहाँ ले लो, एक बिंदु यहाँ ले लो और एक बिंदु यहाँ ले लो। अब हमें नहीं पता कि कौन सा बिंदु कहाँ आएगा, इसलिए हम क्या करेंगे, तीनों बिंदुओं की आपस में दूरियाँ निकालेंगे। फिर हम देखेंगे कि क्या उनमें से कोई दो दूरियाँ बराबर आती हैं। तो हम मानते हैं, मान लो तीन बिंदु हैं P, इस बिंदु को मान लो पाँच कोमा माइनस दो, Q इस बिंदु को मान लो छः कोमा चार और R इस बिंदु को मान लो सात कोमा माइनस दो। इस प्रकार से हमने यह तीन बिंदु मान लिए हैं। अब दूरी सूत्र के अनुसार सबसे पहले एक बार सूत्र लिख दो। दूरी सूत्र के अनुसार दूरी बराबर होती है बच्चों x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, इसके रूट के बराबर होती है। ठीक है बच्चों, तो अब हम इसका रूट देखते हैं। हम तीनों देखेंगे, तीनों दूरियाँ अब हमने निकालनी है। देखिए कैसे, सबसे पहले मैं दूरी निकालूँगा P और Q की, यानी दूरी PQ। इसके लिए रूट, इसको मान लो पहला पॉइंट, इसको मान लो दूसरा पॉइंट, तो x two minus x one यानी दूसरे पॉइंट में से पहला पॉइंट x निर्देशांक, इसका x निर्देशांक है छः, इसका x निर्देशांक है पाँच, तो छः माइनस पाँच, x two minus x one का whole square, y two minus y one ये है चार, माइनस माइनस क्यों आया क्योंकि फार्मूला में है। उसके बाद देखिए इसके साथ भी एक माइनस है, तो यहाँ एक और माइनस लगा दो, इन दोनों को अलग करने के लिए छोटी ब्रैकेट और इन दोनों को रख दो बड़ी ब्रैकेट में और इसका स्क्वायर, क्योंकि y two minus y one का स्क्वायर भी है। ठीक है बच्चों, अब इसे हल करते हैं। ये स्क्वायर नहीं है, ये सिर्फ फ्लावर ब्रैकेट डाली है। देखिए रूट छः माइनस पाँच होता है एक, यानी एक का स्क्वायर प्लस चार माइनस इंटू माइनस होता है प्लस, तो यानी <clears throat> चार minus into minus plus, plus दो, चार प्लस दो कितना हो गया? छः, छः का स्क्वायर, स्क्वायर भी है ना बच्चों। तो देखिए एक का स्क्वायर होता है एक प्लस छः का स्क्वायर होता है छः, तो छः सॉरी छत्तीस, छः का स्क्वायर होता है वो छत्तीस, तो छत्तीस प्लस एक कितना हो गया? सैंतीस, और इसके ऊपर है रूट। तो इस प्रकार से हमने दूरी पी क्यू निकाली है रूट सैंतीस। इसी प्रकार हम दूरी निकालेंगे क्यू आर, फिर से रूट। अब देखिए क्यू और आर में वाई टू है, एक्स टू है सात माइनस, आप खुद भी मेरे साथ साथ करोगे ना तो आपको तभी समझ आएगा अगर आप प्रेजेंट रहोगे। एक्स टू कितना होगा, इसका एक्स निर्देशांक जो कि है सात माइनस इसका एक्स निर्देशांक कितना है पहले वाला यानी छः, सात माइनस छः का स्क्वायर प्लस वाई टू दूसरे बिंदु में वाई का निर्देशांक जो कि है माइनस टू माइनस पहले में वाई का निर्देशांक यह है चार, इसका स्क्वायर। अब आगे देखिए रूट सात माइनस छः, देखो सात माइनस छः कितना होता है एक, यानी एक का square plus minus minus plus चार और दो छः, साथ में साइन माइनस का, यानी माइनस छः का स्क्वायर। तो देखिए ध्यान से, एक का स्क्वायर होता है एक प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर छत्तीस, तो एक प्लस छत्तीस कितना आ गया सैंतीस, इसका रूट। इसी प्रकार से हमें इसकी तीसरी भुजा देखो पी क्यू निकाला, क्यू आर निकाला, पी क्यू निकाला, क्यू आर निकाला, अब पी आर निकालेंगे, पी और आर की दूरी। फिर से रूट क्यू को भूल जाओ, पी और आर को देखो, एक्स निर्देशांक है सात, एक्स टू सॉरी, और एक्स वन निर्देशांक है पाँच, तो यानी सात माइनस पाँच का square, X two minus X one का square plus Y two, Y two है माइनस दो, ध्यान से देखना बच्चा जरा इसको, ये है माइनस दो, उसके बाद ये माइनस फार्मूले वाला, उसके बाद ये है फिर से माइनस दो, यानी यहाँ एक और माइनस दो भी है। इन दोनों को अलग करने के लिए छोटी ब्रैकेट और इनको रख देंगे हम फ्लावर ब्रैकेट में इस प्रकार से, और इसका स्क्वायर भी है।
ठीक है बच्चों, अब इसे हल करते हैं। ये देखने में मुश्किल लगते हैं बेटा, होते नहीं मुश्किल। देखो सात में से पाँच निकाला दो, दो का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर प्लस, यहाँ देखिए क्या होगा, minus two minus into minus plus minus two plus two, समझ आया? माइनस इंटू माइनस हो गया प्लस, तो यह है minus two plus two, minus two plus two कितना होता है ज़ीरो, यानी ज़ीरो का स्क्वायर। आगे देखिए दो का स्क्वायर होता है चार प्लस ज़ीरो का स्क्वायर होता है ज़ीरो, चार प्लस ज़ीरो कितना हो गया चार, रूट चार का रूट होता है दो। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से हमने तीन दूरियां निकाली, पी क्यू, क्यू आर और पी आर। और इन दूरियों को निकालने के बाद हमने क्या देखा, क्या कोई दो दूरियां बराबर हैं? देखिए ये है रूट सैंतीस, ये है रूट सैंतीस, दो दूरियां बराबर है ना, इसका मतलब इस त्रिभुज में दो भुजाओं की दूरियां बराबर है, तीसरी बराबर नहीं है, है ना। तो हम लिख देंगे पी क्यू बराबर है क्यू आर के। और यदि एक त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर हैं, दो दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो शीर्षों के बीच की दूरी बराबर है, यानी दो भुजाएं बराबर हैं, तो वह कैसा त्रिभुज हो गया? वह एक समद्विबाहु त्रिभुज हो गया। ठीक है, अतः सिद्ध हुआ कि क्या सिद्ध हुआ, दिए गए बिंदु एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। ठीक है बच्चों, तो आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न समझ आया होगा। हमें सिद्ध करना था ये बिंदु शीर्ष, शीर्ष जो है ये क्या एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं ये बिंदु। तो हमने दूरी सूत्र से तीनों बिंदुओं के बीच की, बीच की दूरी निकाली और हमने देखा दो दूरियां आपस में बराबर हैं, तीसरी बराबर नहीं है। इसका मतलब दो भुजाएं बराबर हैं, तीसरी भुजा, भुजा बराबर नहीं है। तो जब किसी त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर होती हैं तो हम मान लेते हैं कि वह, हम मानते क्या वो होती ही है कि वह एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो अतः हमने सिद्ध कर दिया। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर आपको बाकी वीडियोस भी दिख जाएंगे। धन्यवाद।